जूर्ट मारींग फ्रेंग्स वेल्कम वन्स अगेन तु निफ्ति एनलीशिस फ्रों ट्रेडिंग फ़ाइप.in आज है 13 ओक्तोबर 2020 तुजड़ा है सुभी के अट बच कर 19 मिनित्स हो रहा है दूसरा ट्रेडिंग सेशन है इस वीक का कल पहले दिन हमने देखा बारा हजार के स्तर निफ्टी इंडेक्स ने फिर से एक बार टच किये लेकिन उस लेवल पे सस्तेन नहीं हो पाया वहां से ये करेक्शन थोड़ा सा दिखा रहा था कल दो इवेंट्स थे अगर आप देखे तो इंडेस्टियल प्रोडक्शन डेटा आई आई पी वो घटकर 8% हो चुका है प्रीवियस था 10.8% उससे 8% पे आ गया और इंफलेशन रेट वो भी बढ़ गया है 7.34% और प्रीव मार्केट के लिए कल थोड़े से दिक्कत बरे साफित हुए और मार्केट ने एक छोटा सा करेक्शन दिखाया अभी निफ्टी इंडेक्स में क्या पैटर्न बन रहा है उसको इडेंटिफाइ करेंगे सबसे पहले कल के जो आनालीसिस था उसका एक रिव्यू करते यह कल का पिक्चर है यह आरली चार्ट है यहां पर आप डेट देख सकते हैं 12 अक्तोबर तो कल के प्लान के अकॉर्डिंग जो हमारा ब्रेक आउट लेवल बन रहा था 11,941 इसके ऊपर काफी ओनिफ्टी इंडेक्स ओपन हो चुगा था तो यहां पर शुरू में कोई ट्रेड नही तो कल के प्लान के अकॉर्डिंग यहां पर कोई नहीं बन रही थी निफ्टी इंडेक्स में ट्रेडिंग के लिए लूबल मार्केट के हाला देख लेते हैं आज क्या है यूस मार्केट कल जबरदस तेजी के साथ बंद हुआ था करीब 300 पॉइंट की बड़त देखने को मि मिल रही है जो कोरुणा वाइरस से उसका सेकंड वेव यूर्वमें कई इलाखों में देखने को मिल रहा तो कई जब फिरक्ष्ट लॉग डौन करने की भी वहांपर भारी आगई है तो वहां पर एक कमजोरी देखने को मिल रही है साब तो पर यूरोबियन मार्केट में इ क्या ये करेक्शन और गहराएगा या फिर करेक्शन एक निसेसरी है इतना उपर निफ्ट इंडेक्स आने के बाद एक करेक्शन बनना लाजमी होता है तो क्या ये थोड़ा पीछी हट के एक जबर्दस बाउंस बैक देखाएगा कहां पर सपोर्ट के लेवल सारे उसको इडेंटिफाय करेंगे सबसे बहले वीकली चार्ट को देखते हैं वीकली चार्ट को ये हमने फिपोनासी एक्स्टेंशन टूल को यूज़ करके ये लेवल्स प्रोजेक्ट किये थे अगर आप हमें कई दिनों से फॉलो कर रहे तो आपको ये शायद बता होगा कल भी एक्जाइक 11,930 के पास आके ये क्लोज हुआ है तो इस लेवल के पास अगर निफ्टी इंडेक्स हर्डल फेस करते हैं तो यहां से यह अगर टूर्ड साउथ की दरब कमो करता है तो फॉर्स्ट इमीजेट सपोर्ट होगा यहां से यह जो स्विंग हाय बना इसका हा सकता है टूर्ड साउथ की दरफ तो 11,800 का मेजर सपोर्ड है डेली चाट पर चलते है डेली चाट पर अगर देखे तो यहां पर एक पैटर्न बन सकता है स्पीनिंग टॉप जैसा अगर यह कैंडल को अगर आप कुछ पास्ट में जाकर देखे कैसे यह फॉर्म हुआ था औ उसके बाद रेड कैंडल और फिर एक करेक्शन अगर और थोड़ा पीछे जाए तो यहां पर एक स्पीनिंग टॉप जैसा कैंडल बना था फिर एक छोटा करेक्शन आया था और थोड़ा पीछे जाकर देखे हम तो यह स्पीनिंग टॉप जैसा कैंडल है और इसके बाद यह red candle तो यह spinning top जैसा candle stick यहाँ पर बन सकता है अगर ऐसा candle बनने के बाद एक red candle आता है और इस candle का low अगर break होता है तो नीजे की दरफ कहाँ support होगा इसके लिए हम Fibonas Retracement tool को use कर सकते है तो यह जो upside move आया है high और low को पकड़ के यह tool को use किया है और 11,731 के पास 23.6% का level आ रहा ह होता है तो यहाँ पर 750 के पास nifty index penetrate होता हुआ दिखाई दी सकता है तो 11,750 to 11,800 support होगा और nifty index 12,000 के ऊपर sustain करता है तो nifty में 12,300 के levels हमें देखने को मिल सकते हैं तो यह था nifty index का daily और weekly chat के scenario अभी कल भी जैसे हमने यहाँ पर divergence देके थे RSI versus यह price action तो ऊपर आप देख सकते ह price action higher highs create कर रहा है लेकिन RSI में यहाँ पर देख सकते हैं यह lower highs create कर रहा है तो यह clear का divergen है अगर nifty index कलके low को break करता है तो यहाँ पर nifty index 11,800 जहाँ पर यह 20 है में यह two hourly chart देख रहा है हम यहाँ पर 11,800 के पास यह 20 है में आ रहा है तो जैसे कि हमने weekly chart में भी देखा जो swing high बना यहाँ पर आप यह 11,800 के पास यह swing high बनाता है और यहाँ से यह correction दिखा रहा था तो 11,800 major support यह break होता है तो और भी nifty में correction गहराता हुआ नजर आ सकते हैं आज के लिए intraday levels क्या हो सकते है नifty index अगर यह जो कलका support जहाँ पर nifty index आकर यह close हुआ था जिसके level के नीचे यह close नहीं हो पा रहा आरली चार्ट में आप देख सकते हैं उसके पहले दिन यानि फ्राइडे को भी इस level के पास यह resistance पेस कर रहा है तो अगर यह 11,9009 की level के नीचे चला जाता है comfortably sustain करता है तो यह intraday के लिए हम यहाँ पर buy position मना सकते हैं और तभी हमारा 1st target होगा 11,887 यह हमारा 1st target होगा और 2nd target होगा 11,861 यह हमारा 2nd target होगा और nifty index कल का यह जो resistance का level बन रहा है यानि 11,977 इस level के उपर close नहीं हो पा रहा था आरली चार्ट में यह हमारा breakout level हो सकता है और इसके उपर अगर sustain करता है तो यह हम intraday के लिए buy position मना सकते हैं और तभी हमारा एक चोटा सा quickly target होगा 11,996 यह हमारा 1st target होगा और 2nd target होगा 12,021 यह हमारा 2nd target होगा तो यह है आज के लिए nifty के intraday level से अगर आपको यह वीडियो analysis अच्छा लगाओ तो like, share, comment जरूर करें और subscribe करना ना भूलें, so thank you very much and happy day day.